हेलो एंड welcome. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 11th class English snapshot book का सेकंड लेसन जिसका टाइटल है द एड्रेस। इससे पहले हमने फर्स्ट लेसन को कंप्लीट किया है। उस वीडियो को आप देखने के लिए यहाँ पे क्लिक कीजिए और आपको जो है उसका लिंक मिल जाएगा। चलिए डिस्कस करते हैं द एड्रेस। पहले हम डिस्कस करेंगे स्टोरी इसकी और उसके बाद डिस्कस करेंगे लाइन बाय लाइन और पैराग्राफ बाय पैराग्राफ टेक्स्ट, जिससे आपको बहुत हेल्प होगी। 11thclass english में भी हेल्प होगी और आगे फ्यूचर में भी english को समझने में भी हेल्प होगी। चलिए डिस्कस करते हैं द एड्रेस। ये लिखा है Marga Minco ने। Marga Minco एक राइटर थी, इसने ये लिखा है। This short story is a poignant account of a daughter who goes in search of his of her mother's belongings after the war in Holland. ये जो है एक स्टोरी है, एक दुख भरी, पॉइग्नेंट मतलब दुख भरी स्टोरी है एक डॉटर की, एक बेटी की, जो कहाँ जाती है, जो अपने माँ की जो है चीज़ें उनको जो खो गई हैं उनको ढूँढने के लिए जाती है, उनको देखने के लिए जाती हैं। When she finds them, the objects evoke memories of her earlier life. However, she decides to leave them all behind and resolves to move on. जब वो उनको देखती है उसको वो यादें आती हैं, उसको वो यादें जब आती हैं तो उसको वो पेन होता है, दर्द होता है उन यादों को देख के, उन यादों को समझ के। तो अब जो है ये वो डिसाइड करती है कि अब इस चीज़ को छोड़ देना और आगे मूव ऑन करना है। तो एक्चुअली ये स्टोरी जो है Marga Minco की लाइफ स्टोरी के बेसिस पे अपनी लाइफ के बारे में इसने लिखा है। एक्चुअली क्या हुआ था, जो सेकंड वर्ल्ड वार हुई थी उसमें जो हिटलर है, हिटलर ने जो है क्या किया, अत्याचार किया किस पे, ज्यूज पे। जो यहूदी थे, जो ज्यूज थे, उनको जो है मारा, उनको जो है वहां पे भगाया, मारा। और जब वहां पे डर था, कहाँ पे, जर्मनी में जब डर था कि यहाँ पे जो है आ, मतलब इन ज्यूज को मार देंगे, तो वार से पहले ही जो ये फैमिली है, Marga Minco की मदर है, उसने अपनी जो बिलोंगिंग्स हैं, घर का फर्नीचर है, घर की चीज़ें हैं, बेड, सोफ़ा, बर्तन शर्तन सब उसको उन, उसने सोचा कि हमें हिटलर मार देगा, तो उन चीज़ों को उसने उठा के अपने पड़ोसी जो है डॉर्लिंग के पास रख दी। क्यों रख दी? क्योंकि उसको पता था ये जो है हमें हिटलर मार देगा, नाजी पार्टी हमें मार देगी, तो हमने जो है उन्होंने क्या किया, वो चीज़ें अपने ने पड़ोसी डॉर्लिंग के पास रख दी और ये बोला कि अगर वार के बाद, लड़ाई के बाद जो अगर हम हमारी फैमिली में से कोई बच जाएगा तो उसको ये चीज़ें देना, ये फर्नीचर देना। तो अब Marga Minco जो है उसकी बेटी है और Marga Minco जो है वार के बाद आती है, उन चीज़ों को देखने आती है, फिर उसको वो मेमोरीज याद आती हैं, वो चीज़ें याद आती हैं कि जब ये चीज़ें हमारे घर में थी तब हम क्या करते थे, पूरी उसकी यादें आती हैं। वो वार के बाद बची हुई होती है, बाकी मर गए हैं उसकी फैमिली के सारे, और एक ही Marga Minco जो जीविश फैमिली थी उनमें से बची हुई है। चलिए टेक्स्ट करते हैं स्टार्टअप।
Do you still know me I asked. यहाँ पे जो है Marga Minco जाती है डार्लिंग के घर में आफ्टर the war, वार के बाद जाती है उन चीज़ों को जो है देखने के लिए जो चीज़ें उसकी माँ ने वहाँ पे रखी थी। वो उसको पूछती है do you still know me I asked. उसने पूछा उस डार्लिंग को, क्या आप मुझे अभी भी जानते हो? स्टिल मतलब अभी भी जानते हो। The woman looked at me searchingly. तो जो वुमन थी, जो औरत थी डार्लिंग, वो उसको देखने लगी, आराम से देखने लगी, सर्चिंगली मतलब आराम से पहचानने लगी। She had open the door a chink. उसने थोड़ा सा चिंक मतलब थोड़ा सा, थोड़ा सा डोर खोला। I came closer and stood on the step. यहाँ पे जो स्पीकर है, जो नरेटर है, Marga Minco बोलती है मैं क्या किया, मैं क्लोजर गई, उस डोर के नज़दीक गई और वहाँ पे खड़ी हो गई। No I don't know you. और Marga Minco ने बोला नहीं मैं आपको नहीं जानती हूँ। I am Mrs S S daughter. बोलने लगी जो मैं, मैं किसकी डॉटर हूँ, मिसेस एस एस, मतलब Marga Minco की मदर का नाम मिसेस एस था। She had She held her hand on the door as though she wanted to prevent it opening any further. जो वो औरत थी, जो डार्लिंग थी, उसने डोर को हाथ से पकड़ के रखा और उसने सोचा कि उसने सोचा ये इसको डोर, डोर को पूरा खोलना दे ये Marga Minco। Her face gave absolutely no sign of recognition. उसके फेस से कोई रिकॉग्निशन नहीं मिल रहा था क्योंकि Marga Minco उसको पहचान नहीं पा रही थी। रिकॉग्निशन मतलब पहचानना, कोई जो है साइन ऑफ रिकॉग्निशन मतलब पहचानने, कोई, कोई साइन, कोई निशानी उसको नहीं थी। She kept staring at me in silence. और वो जो है स्टेयर मतलब देखना, गौर से देखना, वो उसको जो है जो डोर के अंदर जो औरत थी वो उसको Marga Minco को गौर से देखने लगी। Perhaps I was mistaken, I thought perhaps it isn't her. यहाँ पे Marga Minco सोच रही है, जो नरेटर है वो सोच रही है कि क्या पता मैं मिस्टेकन हूँ, क्या मुझे गलती हो गई, गलत दरवाजे पे आ गई। परहैप्स, परहैप्स होता है शायद, शायद ये वो नहीं है। I had seen her only once fleetingly. मैंने उसको एक ही बार देखा, चलते चलते जो है उसको एक ही बार देखा। And that was years ago. वो बहुत सालों पहले मैंने उसको देखा था। किसको देखा था? डार्लिंग को। It was most probable that I had rung the wrong bell. अब ये सोच रही है, ये बहुत मतलब ये प्रोबेबिलिटी है, मतलब शायद मैंने जो है गलत बेल जो है बजाई है, गलत दरवाजे के पास गई हूँ। The woman let go of the door and stepped to the side. She was wearing my mother's green knitted cardigan. और बोलती है वो वुमन जो है उसने स्टेप किया, थोड़ा पीछे हटी और वहाँ पे मैंने देखा उसको क्या लगा हुआ था, उसने क्या पहना हुआ था, ग्रीन, एक ग्रीन कलर का, नीले कलर का कार्डिगन होता है, एक ड्रेस पहना था। किसने? उस औरत ने, डार्लिंग ने, जिसके दरवाजे पे वो गई है। अभी हमें पता नहीं चला डार्लिंग है, बट हम जो है ये प्रिडिक्ट कर रहे हैं कि वो डार्लिंग ही होगी क्योंकि उसके दरवाजे पे वो गई है। The wooden buttons were rather pale and washing. She saw that I was looking at the cardigan and half hid herself again behind the door. तो वहाँ पे उसको जो लगे हुए थे वुडन कलर के, मतलब लकड़ी के जो है बटन उस कार्डिगन पे लगे हुए थे।
और उसने देखा कि जो कार्डिगन था वो हाफ जो है मतलब हाफ हिड, कुछ छुपा हुआ था और कुछ वहाँ पे दिख रहा था डोर के सामने, किसको, Marga Minco को। But I knew now that I was right. अब वो उसको पता चला कि हाँ मैं सही दरवाजे पे आ गई, क्योंकि उसने अपनी मदर का, Marga Minco ने अपनी मदर का कार्डिगन ड्रेस पहचान लिया जो उसने पहना था, उस औरत ने पहना था जहाँ पे वो गई थी, जिसके दरवाजे पे वो आफ्टर the war, वार के बाद गई थी। Well you know my mother, I asked. ये पूछती है Marga Minco, हाँ क्या आप मेरी मदर को जानते हो? Have you come back, said the woman. I thought that no one had come back. ये उसको पूछती क्या आप वापस आ गए हो? वो औरत बोलने लगी और बोलने लगी, वो सोचने लगी, मैंने सोचा कि आप में से कोई वापस नहीं आया है, आप में से कोई बचा हुआ नहीं है। ओनली मी, सिर्फ मैं बची हुई हूँ। ये पूछती है, कौन बोलती है ये? ये Marga Minco बोलती है, ये जो नरेटर है इस स्टोरी की वो बोलती है। नरेटर भी Marga Minco ही है। A door opened and closed in the passage behind her. A musty smell emerged. और दरवाज़ा जो है बंद हुआ, खुला, और वहाँ से जो है एक स्मेल आ गई, अंदर से एक स्मेल आ गई, गंदी सी स्मेल आ गई। I regret I can not do anything for you. वो बोलने लगी, कौन? वो औरत बोलने लगी Marga Minco को कि मैं अफसोस करती हूँ कि मैं आपके लिए कुछ नहीं कर सकती हूँ। रिग्रेट मतलब अफसोस करना। I have come here specially on the train. I wanted to talk to you for a moment. और यहाँ पे नरेटर उसको बोल रही है, उस वुमेन को, मैं यहाँ पे जो है ट्रेन पे आई हूँ और मैं आपके लिए कुछ जो है आपसे कुछ बातें करना चाहती हूँ। It is not convenient for me for me now, said the woman. I can not see you another time. ये औरत बोलने लगी, ये कन्वीनियंट मतलब सहूलियत वाला टाइम नहीं है, कन्वीनियंट मतलब सहूलियत, सहूलियत अच्छा टाइम नहीं है बात करने के लिए। और जो है मैं और कहीं आप और कभी आपसे बात करूँगी, और कभी आपसे जो है बात करूँगी, इस टाइम मेरा अच्छे मेरा अच्छा टाइम नहीं है आपके साथ बात करने का। वो वुमेन, वो औरत बोलने लगी किसको, नरेटर को। She nodded and cautiously closed the door as though no one inside the house should be disturbed. उसने जो है नॉड किया, सिर हिलाया और जो है जल्दी से, कॉशियस मतलब जल्दी से दरवाज़ा बंद कर दिया। नॉड होता है सिर हिलाना, सिर हिलाना मतलब मैं बात ना के जो है ना या हाँ बोलना सिर से, उसको बोलते हैं नॉड करना। उसने सिर को नॉड किया और दरवाजे को बंद किया और बोलने लगी क्या यहाँ पे अंदर कोई डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए। I stood where I was on the step. और जो है स्पीकर वहीं पे खड़ी हुई जहाँ पे वो खड़ी थी। The curtain in front of the bay window moved. और जो कर्टन था, कर्टन मतलब पर्दा, जो दरवाजे का पर्दा था वो जो है हिलने लगा। Someone stared at me and would then have asked what I wanted. और इस तरह मुझे लगा किसी ने मुझे पूछा कि आप क्या चाहते हो, इस तरह उसको लगा, इसको Marga Minco। Oh nothing, the woman would have said it was nothing. और अगर किसी ने पूछा होगा और इसने मतलब इसको ये लगा, ये हेलुसिनेशन हुआ इसको कि कुछ नहीं हुआ, जो है मेरे को कुछ नहीं चाहिए, I have was nothing, ठीक है, मुझे कुछ नहीं चाहिए, इसने हेलुसिनेशन में ही बोला। जैसे किसी ने उसको पूछा, उसको ये लगा स्पीकर को कि किसी ने मुझे पूछा आप क्या चाहती हो, और इसने ये जवाब दिया कि मैं कुछ नहीं चाहती हूँ। I looked at the name plate again, मैंने नेम प्लेट की तरफ देखा। स्पीकर बोल रही है darling it said in black letters in white enamel. वहां पे लिखा था डार्लिंग, उस नेम प्लेट पे जो दरवाजे का बाहर नेम प्लेट था, होता है ना नेम प्लेट, घर के सामने नेम प्लेट लिखा होता है और उस घर के मालिक का नाम लिखा होता है। तो इसी तरह वहां पे जो है नेम प्लेट लिखा हुआ था, ठीक है, उस पे जो है नाम लिखा हुआ था डार्लिंग का। And on the jamb a bit higher the number, number 46, और उस पे लिखा हुआ था नंबर 46, वो एड्रेस लिखा था उसका डार्लिंग का। As I walked slowly back to the station, I thought about my mother who had given me the address years ago. जैसे ही मैं वापस गई स्टेशन पे तो मैंने सोचा अपनी मदर के बारे में। किसने? Marga Minco ने सोचा अपनी मदर के बारे में जिसने उसको एड्रेस दिया था बहुत सालों पहले। क्या एड्रेस दिया था? It had been in the first half of the war, मतलब पहले, अ, थोड़ी सी वार हुई थी तब ये बात हुई Marga Minco और उसकी मदर के बीच में कि उसने जो है क्या दिया था, उसको एड्रेस दिया था। I was home for a few days and it struck me immediately that something or the other about the rooms had changed. और उसके बाद जो है जब उसने मेरी मदर ने मुझे एड्रेस दिया, फिर मैंने देखा, ये पहले की बात कर रही है, वार से पहले की बात कर रही है, तब मेरी मदर ने मुझे ये जब एड्रेस दिया और फिर मैंने देखा अपने रूम में जब वो अपने घर थी, कौन? Marga Minco अपने घर की बात कर रही है, पुरानी बात। तो वहां पे उसने देखा अपने रूम में कुछ चेंजेस हुई हैं, बहुत सारी चेंज, इमीडिएटली मतलब बहुत जल्दी चेंजेस हुई हैं। I missed various things, वहां पे बहुत सारी चीजें जो है गायब थी। My mother was surprised I should have noticed so quickly, और मेरी मदर जो है सरप्राइज हो गई थी उस टाइम जब मैंने वहां पे देखा, नोटिस किया जल्दी से, क्विकली होता है जल्दी से मैंने नोटिस किया कि वहां पे चीजें घूम गई हैं। Then she told me about Mrs Darling, फिर उसने मुझे मिसेस डार्लिंग के बारे में बोला। कब की बात कर रही है? पहले की बात कर रही है, फ्लैशबैक चल रही है स्टोरी, ठीक है। फ्लैशबैक जैसे मूवी में फ्लैशबैक स्टोरी चल रही है ना, इसी तरह यहाँ पे स्टोरी फ्लैशबैक में चल रही है, पहले वार से पहले क्या हुआ। I had never heard of her, but apparently she was an old acquaintance of my mother, whom she hadn't seen for years. बोलती है डार्लिंग को मैं तो बिल्कुल नहीं जानती थी, बल्कि वो जो है क्या थी, मेरी मदर की एक्वेंटेंस मतलब जान पहचान की थी, और वो जो है मेरे मदर के साथ उससे वो अच्छी बनती थी, ठीक है। She had suddenly turned up and renewed their contact. Since then she had come regularly. और उसके बाद जो है उसने क्या किया, और उसको कांटेक्ट मेरी मदर के साथ अच्छे था, क्योंकि रिन्यू किया था कांटेक्ट, मतलब अच्छा कांटेक्ट था मेरी मदर के साथ, वो हमेशा हमारे घर आती रहती, रेगुलरली आती रहती थी हमारे घर। कौन? डार्लिंग। किसके घर आती रहती थी?
Marga Minco के नरेटर के मदर के घर, मतलब नरेटर के घर आती रहती थी बाहर से पहले। Every time she leaves here she take something home with her said my mother. और जो जो Marga Minco की मदर उसको Marga Minco को बोलती है जब भी वो हमारे घर आती है तो इधर से कुछ ना कुछ वो अपने घर लेती है। She took all the table silver in one go, उसने सब टेबल सिल्वर जो है एक ही साथ लिया। And then the antique plates and hung that hung there, और जो एंटीक पुराने किस्म के जो है, एंटीक होता है पुराने किस्म के जो प्लेट थे, रिवाजी प्लेट जो है वो भी यहाँ से लिए और वो भी जो है वहाँ पे उसके घर में टांगे हुए हैं। She had trouble lugging those large vases. Trouble होता है उसको परेशानी होती थी, लगिंग मतलब उस, उन चीज़ को घसीटना, बहुत सारे बर्तन थे ना, वैसेज होता है वो बर्तन जिसका, जिसको पकड़ने के लिए कुछ नहीं होता, जैसे मग उसको पकड़ने के लिए होता है ना दा-, दानी, वो जैसे जिसमें वो दही रखते हैं, वो मिट्टी का बर्तन जिसको पकड़ने के लिए कुछ नहीं होता है, तो उस उनको उन बर्तन को बोलते हैं वैसेज। तो हर लगिंग होता है घसीटना, उन उसको ट्रबल होती थी किसको, डार्लिंग को मुश्किल होती थी उन चीज़ों को घसीटना, अपने घर लेना। And I am worried she got a crick in her back from the crockery. और जो है वो बोलती है डार्लिंग, मतलब जो है Marga Minco की मदर Marga Minco को बोलती है इस औरत को बड़ी परेशानी हो रही है इन चीज़ों को अपने घर लेना, तब भी बेचारी जो है ये काम कर रही है, उसको बैक में दर्द भी हुई है, मतलब हमारी चीज़ें अपने घर लेना कितनी अच्छी काम कर रही है। My mother shook her head pityingly, और मेरी मदर जो है तरस करने लगी डार्लिंग पे कि कितना मुश्किल होता है उसको अपने हमारा सामान अपने घर लेना। I would never have dared ask her, वो बोलती है Marga Minco मैंने कभी हिम्मत नहीं की अपनी माँ को पूछना कि ये चीज़ें जो है ये अपने घर क्यों लेती है। कौन? Darling. She suggested it to me herself, she even insisted. बोलती है Marga Minco कि उसने मुझे ये सजेस्ट किया, सलाह दी कि उसके पास उसे कंटेक्ट रखना, और उसने मुझे इंसिस्ट भी किया कि डार्लिंग के साथ कंटेक्ट रखना। She wanted to save all my nice things. मेरी मदर जो है सब अच्छी चीज़ें मेरे लिए बचाना चाहती थी। If we have to leave here we shall lose everything she says. और मेरी मदर मेरे बोलने लगी अगर हमने यहाँ से निकलना होगा क्योंकि वार चल रही है जर्मनी में, ज्यूज को मारा जा रहा है, अगर हमें यहाँ, हम भी वो भी ज्यूज थे ना, अगर हम यहाँ से निकलें तो हमें क्या करना चाहिए, हमें हम सब चीज़ें जो हैं खो जाएँगे, सब चीज़ें खत्म हो जाएँगी, अगर हम डार्लिंग को देंगे वहाँ से बचे रहेंगे ये चीज़ें। How you agreed with her that she should keep everything? I asked. Marga Minco ने अपनी मदर से पूछा क्या आपने एग्री किया है, क्या आपने उसको मनाया है कि, अ, डार्लिंग को मनाया है, डार्लिंग के साथ कोई एग्रीमेंट है कि ये सब चीज़ें जो है ये सेफ रखेगी। किसने पूछा? Marga Minco ने पूछा अपनी मदर से। As if that's necessary my mother cried. मेरी मदर जो है जोर से चिल्लाने लगी। I would simply, it would simply be an insult to talk like that. ये तो एक बेइज्जती होगी इस तरह बात करने के, इस तरह शक करना डार्लिंग पे कि ये चीज़ें सेफ नहीं रखेगी। And think about the risk she is running each time she goes out of our door with a full suitcase और बैग।
देखो कितनी रिस्क वो ले रही है, कौन? डार्लिंग। हर टाइम जब भी हमारे घर आती है वो कभी सूट केस भर के लेती है, कभी बैग भर के लेती है, अपने घर पहुंचाती है सामान, कितना रिस्क बेचारी लेती है। तो हमें इस पर शक करना बहुत, इसकी इंसल्ट होगी, इसको बड़ी, इसको बड़ा फील होगा कि हम इस पर शक कर रहे हैं कि ये हमारा चीज़ जो हमारे सामान, हमारा फर्नीचर जो है बचा के रखेगी या नहीं रखेगी, सेफ रखेगी या नहीं रखेगी। Next, my mother seemed to notice that I was not entirely convinced. और जो है मेरी मदर देखने लगी, नरेटर बोल रही है मेरी मदर सोचने लगी कि मैं कन्विंस नहीं हुई अच्छी तरह, एंटायरली मतलब पूरी तरह कन्विंस नहीं हुई। She looked at me reprovingly and after that we spoke no more about it. वो मेरी तरफ जो है दोबारा देखने लगी और मेरे को जो प्रूफ करने लगी कि हाँ वो जो है अपनी चीज़ें, हमारी चीज़ें सेफ रखेगी। और उसके बाद उसने जो है कोई बातें मेरे साथ नहीं की। Meanwhile, I had arrived at the station without having paid much attention to the things on the way. और मैं उसके दौरान जो है मैं अपने स्टेशन चलेगी और रास्ते में किसी चीज़ की तरफ ध्यान नहीं दिया। I was walking in familiar places again for the first time since the war, but I did not want to go further than was necessary. तो रा, रास्ते में जो जी चीज़ें उसको दिख रही थी उसकी तरफ वो जो है पहली बार देख रही थी वार के बाद, मतलब अपने घर अपने जो मोहल्ले में वो जो है वार के बाद तीन चार साल के बाद पहली बार जा रही थी। तो रास्ते में उसको फैमिलियर चीज़ें जैसे अपने दरख्त, अपने पेड़, अपने गाँव, अपना मोहल्ला दिख रहा था, तो उसको जो है उसको वो फील हो रहा था। और उसके बाद उसके आगे वो जाना नहीं चाहती थी, उसके आगे मतलब उसके पूरा मोहल्ले को वो देखना नहीं चाहती थी, पूरे गाँव को वो नहीं देखना चाहती थी, पूरे एरिया को वो नहीं देखना चाहती थी जहाँ वो पली बड़ी थी, क्योंकि उसको वो ये बहुत ज़्यादा यादें आती क्योंकि वो लोग नहीं रहे हैं बल्कि सिर्फ जगह रही है, क्योंकि बाकी लोग जो जीव्स है वो मारे गए थे वार। I hadn't want to upset myself with the sight of streets and houses full of memories from a precious time. बोलने लगी मैं जो है अपने आप को दुखी नहीं करना चाहती थी कि आगे जाती उन स्ट्रीट्स, उन गलियों को देखती, उन घरों को देखती, उन उस टाइम को याद करती, उन गलियों को देखती, तो मेरे जो है मेरे को ज़्यादा दर्द होता, मेरे को ज़्यादा पेन होता, मेरे को ज़्यादा फील होता, क्योंकि मैं बचपन में पली बड़ी यहीं पे हूँ, तो उसको जो है बहुत ज़्यादा फील होता। उसने इसी तभी जो है उसकी तरफ जो है आगे ज़्यादा ध्यान नहीं दिया और आगे उससे आगे अपने मोहल्ले में घूम नहीं पाई। In the train back, I saw Mrs. Darling in front, front of me again and as I had the first time I met her. उसके बाद जो है मैंने मिसेस डार्लिंग उसके बाद पहली बार देखा वार के बाद। It was the morning after the day my mother had told me about her. एक बार जो है मॉर्निंग में मुझे मेरी मदर ने इस डार्लिंग के बारे में बोला था। I had got up late and coming downstairs I saw my mother about to see someone out, a woman with a broad back. और सुबह जो है मेरी मदर वहाँ से बाहर जब निकली अपने घर से, पहली बात कर रही है वार से पहले की, तो उसने मेरी मदर ने इस औरत को देखा और इसका जो है बैक जो है मोटा बैक था, मतलब कमर मोटी थी इस औरत की। तो वहाँ पे मैंने उसको देख, मेरी मदर ने इसको देखा था और मैं भी उसकी उसी टाइम वहाँ पे थी, मैंने देखा था इस औरत को, डार्लिंग को। There is my daughter said my mother. मेरी मदर जो है इस डार्लिंग को बोलने लगी ये मेरी लड़की है।
She beckoned to me, और उसने मुझे आगे रखा, उसको दिखाया, किसको, डार्लिंग को दिखाया, मेरा फेस, मेरा चेहरा दिखाया, किसको, डार्लिंग को, किसने, Marga Minco की मदर ने। The woman nodded and picked up the suitcase under the coat rack. She wore a brown coat and a shapeless hat. और उस औरत ने जो है सूटकेस उठाया, अपने कोट के अंदर रखा और उसने क्या लगाया था, ब्राउन कोट लगाया था और हैट लगाई थी, तो वहाँ से वो चली गई। Does she live far away, I asked. मैंने अपनी मदर से पूछा कितना दूर ये रहती है डार्लिंग, अपनी मदर से पूछा क्योंकि वो वहाँ से सामान ले रही थी। Seeing the difficulty she had going out of the house with the heavy case, और मैं उसकी तरफ देख रही थी कितनी डिफिकल्टी हो रही थी उसको हैवी सूट केस उठाना, वहाँ से लेना, उसको डिफिकल्टी हो रही थी। अगर कोई देखता तो मतलब वो नहीं लेने देता, क्योंकि ज्यूज़ को वहाँ पे मार रहे थे, ज्यूज़ का सामान अगर कोई सेफ रखता, कोई चीज़ अपने पास रखता तो उसको भी छोड़ते नहीं थे। तो उसको बड़ी डिफिकल्टी होती थी उस चीज़ को लेने, किसको, डार्लिंग को। In Marconi Street said my mother, number 46, remember that. तो मेरी मदर ने उसका एड्रेस दिया, मार्कोनी स्ट्रीट में रहती है, नंबर क्या है 46। और बोला उसको, मेरी मदर ने बोला कि इस चीज़ को याद रखना, इस एड्रेस को याद रखना। I had remembered it but I had waited a long time to go there. मैंने उसको याद रखा था मगर मैंने वेट किया, मैं वहाँ एक दिन ज़रूर जाऊँगी। किसने, Marga Minco ने। Initially after the liberation I was absolutely not interested in all that stored stuff and naturally I was also rather afraid of it. वार के बाद भी, वार के बाद भी, लिबरेशन मतलब आज़ादी के बाद भी, फिर भी मैं उस, उस वहाँ पे जाने में इंटरेस्टेड नहीं थी। उन स्टोर्ड स्टफ, स्टोर स्टफ मतलब जो स्टोर किया हुआ था सामान हमारे घर का, उसको देखने में इंटरेस्टेड नहीं थी। मतलब मैं वहाँ डर रही थी, नेचुरली कुदरती मैं वहाँ जो है डर रही थी वहाँ जाने से। After of being confronted with things that had belonged to a connection that no longer existed, which were hidden away in cupboards and boxes and waiting in vain until they were put back in their places again. तो मैं जो है वहाँ पे उन चीज़ों को देखना नहीं चाहती, चाहती थी जिनसे अभी कोई कनेक्शन नहीं था मेरा, बहुत पहले हम खो चुके थे, बहुत पहले हम छोड़ चुके थे, वहाँ, वहाँ नहीं जाना चाहती थी। मगर उन कपबोर्ड्स को नहीं देखना चाहती थी, उन हिडन कपबोर्ड्स बॉक्सेस को नहीं देखना चाहती थी। मगर which had endured all those years because they were things, अभी वो जस्ट चीज़ें थी जिन चीज़ों ने बहुत बर्दाश्त किया, बहुत मतलब वहाँ पे कुछ चीज़ें रही उनके घर में, और उस उन जो है डार्लिंग ने अपने घर में इन चीज़ों को बहुत देर तक बर्दाश्त किया, उन चीज़ों को मैं देखना नहीं चाहती थी। कौन बोलती है ये, Marga Minco. But gradually everything became more normal again. वो सब चीज़ें जो है नॉर्मल हो गई वार के बाद। Bread was getting to be lighter colour. Bread जो है वहाँ पे जो हमने रखे थे उसके घर, घर में डार्लिंग के, उसका कलर चेंज हो गया था, ख़राब हो गया था bread. There was a bed you could sleep in unthreatened, a room with a view you were more used to glancing at each day. तो वहाँ पे जो सो सकते थे, मतलब वहाँ पे अब हम, हम घर में आराम से सो सकते थे, अनथ्रेटन मतलब वहाँ पे कोई डर नहीं था। वहाँ पे जो है एक रूम था, उस रूम का आराम से देख सकते, ग्लांस तक देख सकते थे। And one day I notice I was curious about all the possessions that I must still be at that address. तो एक दिन मैं बहुत क्यूरियस हो गई, जानने की इच्छा हो गई, जानने की चाहत हुई मुझे वहाँ पे मैं जाऊँ उस एड्रेस पे जो मेरी मदर ने दिया था, और वहाँ पे मेरी पोजेशंस, पोजेशन मतलब मेरी चीज़ें वहाँ पे पड़ी हुई है, वहाँ पे देखने जाऊँगी। I wanted to see them, touch, remember. अब मैं उनको जो है देखना चाहती थी, टच करना चाहती थी, जो मेरी मदर ने सेफली रखी थी डार्लिंग के पास, उन चीज़ों को मैं देखना चाहती थी, उन चीज़ों को मैं टच करना चाहती थी, उन चीज़ों को मैं याद करना चाहती थी जिनके साथ मेरी मेमोरीज, मेरी यादें जुड़ी हुई थी। After my first visit in vain to Mrs. Darling's house, I decided to try a second time. और पहली बार जो मैं डार्लिंग के पास जब गई थी उसके बाद मैं सेकंड टाइम उसके पास जो है जाने वाली थी, जाना चाहती थी, और मैंने डिसाइड किया मैं वहाँ जाऊँगी। Now a girl of about 15 open the door to me. I asked her if her mother was at home. एक लड़की 15 साल की वहाँ पे थी मिसेस डार्लिंग के घर में। जब मैं वहाँ पे गई और मैंने उसको पूछा क्या आपकी मदर यहाँ पे है? No, she said, my mother is doing an errand. मेरी मदर जो है एरेंड मतलब कपड़े जो है वो उसकी कढ़ाई कर रही है, वो काम कर रही है, वो यहाँ पे नहीं है। No matter I said, I will wait for her. जो Marga Minco है नैरेटर बोलने लगी कोई टेंशन नहीं, कोई बात नहीं, मैं उसके लिए वेट करूँगी, I will wait for her. I followed the girl along the passage and मैंने उस गर्ल को फॉलो किया जहाँ जहाँ वो जाने लगी। An old fashion iron Hanukkah, एक आयरन का हनुका, हनुका क्या होता है? हनुका होता है फेस्ट ऑफ लाइट्स, मतलब एक सेलिब्रेशन चल रहा था वहाँ पे। Candle holder hung next to the mirror, वहाँ पे एक फैशन, ओल्ड फैशन मतलब पुराने किस्म का एक सेलिब्रेशन चल रहा था। We never used it because it was much more cumbersome than a single candle stick. और वहाँ पे जो है बहुत चमक रहा था, जैसे कैंडल स्टिक चमक रही थी उससे ज़्यादा वो चमक रहा था, वो, वो सेलिब्रेशन वो कर रहे थे वहाँ पे। और उस आयरन का मतलब एक इंस्ट्रूमेंट था जिसको वो जला रहे थे वहाँ पे, मतलब उसको लाइट कर रहे थे वहाँ पे, सेलिब्रेशन कर रहे थे। कौन? वो ही जो डार्लिंग की फैमिली वहाँ पे सेलिब्रेशन कर रही थी। तो वहाँ पे जो है उसने वहाँ ये सब देखा, तो अब वो सोचने लगी मैं इसके आगे मतलब यहाँ पे वेट करती हूँ, किसका, किसका वेट करूँगी, डार्लिंग का। Won't you sit down asked the girl. उस लड़की ने पूछा क्या आप नहीं बैठोगे यहाँ पे। She held open the door of the living room and I went inside past her. उसने दरवाजे को खोला और मैं जो है अंदर गई, उस कमरे में गई। I stopped horrified, मैं डर गई और चुप रह गई। I was in a room I knew and did not know. और मैं उस रूम में थी जहाँ मैं जानती थी मैं कहाँ रूम में हूँ, मगर उन उस एरिया को, उस मतलब उस सिचुएशन को मैं समझ नहीं पा रही थी ये कहाँ मैं पहुँच गई। I found myself in the midst of things I did want to see again but which oppressed me in a strange atmosphere. तो मैं जो है, अ, एक इन चीज़ों मिडेस्ट होता है बीच में, इन चीज़ों के बीच में अपने आप को देख रही थी, जिन चीज़ें जो है, जो चीज़ें मुझे क्या कर रही थी, सता रही थी, उस वो एटमॉस्फेयर मुझे सता रहा था उस टाइम। उसको क्यों सता रहा था कि वो एटमॉस्फेयर अलग था। और because of the tasteless way everything was arranged, because of the ugly furniture और the muggy smell that hung there. बोलती है वहाँ पे जो फर्नीचर था वो अच्छी तरह अरेंज नहीं किया हुआ था। जो फर्नीचर तो हमारा ही था, जो फर्नीचर वहाँ पे कौन था, कौन सा फर्नीचर था जो उसने डार्लिंग ने हमारे घर से लिया था, बट वहाँ पे टेस्टलेस मतलब अलग तरीके से वहाँ पे अरेंज किया हुआ था और अगली फर्नीचर था और वहाँ पे स्मेल आ रही थी उस रूम से, और मुझे वो फील हो रहा था कि हमारे चीज़ों का जो है अच्छी तरह केयर नहीं किया जा रहा था। I don't know but I scarcely dared look around me. और मैं नहीं जानती थी मगर फिर, फिर भी मैंने हिम्मत की थोड़ी सी, स्कार्सली मतलब थोड़ी सी हिम्मत की कि मैं उस चीज़ों को अराउंड देखूँ, उन चीज़ों को अच्छी तरह देखूँ जो चीज़ें वहाँ पे पड़ी हुई थी। The girl moved a chair, उस गर्ल ने जो है चेयर को हिलाया। I sat down and stared at the wooden table cloth. मैं बैठी और वुडन टेबल क्लोथ को तरफ मैंने देखा। टेबल वुडन एक लकड़ी का टेबल था, उसके ऊपर क्लोथ जो था, पर्दा जो था उसके ऊपर, उसको जो है उसने देखा। आई रब्ड इट, उसने उसको मला उस टेबल को। My fingers grew warm and rubbing, और मेरी फिंगर जो है गर्म हो गई उसको रब करते करते उस क्लोथ को। I followed the lines of the pattern, उस पैटर्न की लाइन को मैंने फॉलो किया। Somewhere on the edge there should be a burn mark that had never been repaired. और उसने सोचा कि वहाँ पे उस टेबल के क्लोथ के एज में जो है बर्न मार्क मतलब जला हुआ जो है मार्क दिखना चाहिए, क्योंकि जब उसके घर में वही पर्दा था तो वो थोड़ा सा जला हुआ था, उसने वो निशानी रखी हुई थी, तो वही निशानी उसको याद आई कि वो देखने लगी क्या ये वही क्लॉथ है। उसको जो उन मेमोरीज को याद करने वाली थी, वो चाह रही थी उन मेमोरीज को मैं याद करूँ, वही देखूँ क्या ये वही क्लॉथ है, वही पर्दा है, वही फर्नीचर है, तो वहाँ पे वो देखने लगी। My mother will be back soon said the girl. और लड़की बोलने लगी उसको, जो पंद्रह साल की लड़की थी वो बोलने लगी मेरी मदर, वो किसकी लड़की थी, डार्लिंग की बेटी थी वो, मेरी मदर जो है वापस आ जाएगी जल्दी, सोन मतलब जल्दी। I have already made tea for her, will you have a cup. मैंने पहले ही उसके लिए चाय बना ली है, क्या आप भी चाय पियोगे। Thank you, Marga Minco बोलने लगी thank you, शुक्रिया। I looked up, मैंने देखा, the girl put cups ready on the table tea, और लड़की ने उस टेबल, अम, पे जो है, अम, कप रेडी रखे, चाय का कप रेडी रखा। She had a broad back, उसको मतलब उसका भी कमर मोटी थी, जस्ट लाइक हर मदर, अपनी मदर की तरह उसकी कमर भी मोटी थी। She poured tea from a white pot, उस वाइट पॉट से उसने जो है क्या किया, चाय उसमें डाली। पॉर होता है डालना, उसमें चाय उसमें डाली, जैसे मिल्क उस किसी बर्तन में डालते हैं, उसमें मतलब pour some milk in my cup. All it had was a gold border on the lid. Oh, I remembered. उस जो वाइट टी पॉट था उसका लिड, उसका ढक्कन जो था वो गोल्ड का था। उसका ढक्कन का जो बॉर्डर था वो गोल्ड का था। किसके ढक्कन का? जो टी पॉट था वहाँ पे जिसे उसने चाय डाली, उसका ढक्कन का जो बॉर्डर था वो गोल्ड का था। वो भी उसने जो है रिमेंबर किया, याद आई उसको, किसको? Marga Minco के, ये हमारे घर से ही लाया है। She opened a box and took some spoons out. उसने बॉक्स को खोला, उस कुछ स्पून जो है बाहर निकाले बॉक्स से। That was a nice box. वो बॉक्स भी बहुत अच्छा था। I heard my own voice. मैंने अपनी आवाज़ वहाँ वहाँ से सुनी, मतलब अपनी आवाज़, मतलब वही आवाज़ उस बॉक्स से आई जो मैं सुनती थी अपने घर में। It was a strange voice as though each sound was different in this room. Her sound, हर आवाज़ उस रूम में अलग आ रही थी मुझे और अलग टाइप की वॉइस वहाँ से आ रही थी। Oh you know about them. She had turned round and brought me my tea. वो बोलने लगी क्या आप इसके बारे में जानते हो? वो आई और उसने जो है टी मेरे सामने रखी, Marga Minco के सामने जो है उस लड़की ने टी रखी, चाय रखी। She laughed, वो हंसने लगी। My mother says it is an antique. मेरी मदर बोलने लगी ये बहुत पुराने, मेरी, मेरी मदर बोलती रहती है, मतलब वो पंद्रह साल की लड़की बोल रही है Marga Minco को, नरेटर को, कि मेरी मदर बोलती है ये जो चीज़ है बहुत पुरानी चीज़ है, पुरानी किस्म की चीज़ें हैं हमारे घर में। We have got lots more, हमारे पास और भी बहुत हैं। She pointed round the room, उसने अपने रूम के इर्द गिर्द दिखाया, अपनी उंगली से दिखाया कि ये देखो ये भी हमारे पास चीज़ें हैं, ये हमारे पास चीज़ें हैं, अलग अलग चीज़ें वहाँ पे वो दिखाने लगी। सी फॉर your self, खुद देखो आप, किसको बोलने लगी? स्पीकर को बोलने लगी, नरेटर को बोलने लगी जो Marga Minco है। I had no need to follow her hand. वो बोलने लगे Marga Minco कि बोल रही है कि मुझे कोई ज़रूरत नहीं थी उन चीज़ों को देखने क्योंकि मुझे पता था। I knew which things she meant, कौन सी चीज़ें वो बता रही थी। I just looked at the still life over the tea table. मैंने वो जो है उस टी टेबल पे जो स्टिल लाइफ मतलब शांति वाली लाइफ थी, साइलेंस था, उसकी तरफ में जो है फोकस कर रही थी। As a child I had always fancied the apple on the potted plate. और जब जब मैं बच्ची थी मैं इस टी टेबल पे जो है क्या करती थी, एप्पल रखती थी, एप्पल रखती थी वहाँ पे, काटती थी, खाती थी। इस वो उस मेमोरी को वो याद कर रही है। कौन? Marga Minco. We use it for everything she said. हम इस टेबल को हर जगह यूज करते थे। Once we even ate off plates hanging there on the wall. जब हम खाते थे प्लेट्स में और उन प्लेट्स को जो है दरवाजे की मतलब वॉल की तरफ, दीवार की तरफ टांग लेते थे। I wanted to so much, और मैं जो है बहुत ज़्यादा चाहती थी। But it wasn't anything special, ये कोई स्पेशल नहीं था मेरे लिए, ये स्पेशल नहीं था क्योंकि हमारे पास यही चीज़ें होती थी, हम ये चीज़ें करते। वो उन मेमोरीज को याद कर रही है Marga Minco.
I had found the burn mark on the tablecloth. The girl looked questionably at me. जैसे ही मैंने बर्न मार्क उस क्लॉथ पे देखा तो लड़की जो है ऐसे देखने लगी जैसे कुछ पूछ रही थी। Yes, I said, you get too used to touching all those lovely things in the house, you hardly look at them anymore. बोलने लगे आप सिर्फ इस चीज़ को टच कर रहे हो, वो लड़की पूछने लगी Marga Minco को कि इस क्लोथ को टच कर रहे हो और चीज़ों आप और चीज़ें आप देख ही नहीं रहे हो। You only notice when something is missing because it has to be repaired or because you have lent it, for example. तो ये बोल, ये बोल रही है Marga Minco को कि आप उन्हीं चीज़ों को देख रहे हो जहाँ जो चीज़ें आपकी मिसिंग है, जिस चीज़ को आप मिस कर रहे हो, जो चीज़ें आपको पहले खो गई थी उन्हीं चीज़ों की तरफ आप ध्यान दे रहे हो। क्यों दे रहे हो? क्योंकि आपने उनको रिपेयर करना है, उन, जो चीज़ें खराब हो गई उनको रिपेयर करना है, तो उन चीज़ों की तरफ आप जो है ध्यान दे रहे हो, आप जो है बाकी चीज़ों की तरफ ध्यान नहीं देते हो, ठीक है। Again I heard the unnatural sound of my voice and I went on. मैंने अपनी जो अननेचुरल साउंड मतलब अजीब सी आवाज़ देखी और मैं आगे बढ़ गई। I remember my mother once asked me if I would help her polish the silver. मेरी मदर ने एक बार मुझे बोला था कि आप मुझे हेल्प करोगे इस सिल्वर को पॉलिश करने में। I was a very young time, it was a very young time ago and I was probably bored that day or perhaps I had to stay at home because I was ill and she had never asked me before. एक दिन जो है मैं, मैं स्कूल नहीं गई थी, मैं घर में रही थी क्योंकि मैं बीमार थी, तो मैं घर में बोर हो रही थी। मेरी मदर ने मुझे बोला कि आप इस सिल्वर को पॉलिश करना करोगे या मेरी हेल्प करोगे इन सिल्वर को पॉलिश करने में। तो Marga Minco ने जो है अपनी मदर की मान ली और सिल्वर को पॉलिश करने लगी। मतलब ये पुरानी बातें कर रही है जो वार से पहले हुई उसकी मदर के साथ। I asked which her which silver she meant. She had she replied surprised that it was the spoons. और उसने मुझे बोला था कि स्पून्स को रिपेयर करो, इनको जो है पॉलिश करो। मेरी मदर ने मुझे बोला था स्पून्स को, फॉक्स को, फॉक्स मतलब वो चमचे जो होते हैं जिससे जो है जो मैगी खाई जाती है, नाइफ चाकू को of course. And that was a strange thing I didn't know the cutlery we ate off every day was silver. और मैंने जो है देखा ये सब चीज़ें जो है जिससे हम रोज़ खाते थे वो जो है सिल्वर के बर्तन थे जिसमें हम रोज़ खाते थे। तो मैं जो है उन स्पून्स को पॉलिश करने लगी थी। पुरानी बात कर रही है जब उसकी मदर के साथ वो रहती थी। कौन? Marga Minco। The girl laughed again. लड़की जो है और जो है हंसने लगी। I bet you don't know it is either. I look intently at her. मैं उस लड़की की तरफ देखने लगी। अब वो प्रेजेंट की बात कर रही है, जो पंद्रह साल की लड़की उसकी तरफ देखने लगी। What we ate with, she asked. उसने बोला आपने क्या खाया था? Well you do you know, हाँ आप जान, क्या आप जानते हो? She hesitate, वो जो है हेजिटेट मतलब हिचकिचाने लगी। She walk to the side board and wanted to open the drawer. I look it is in here. और वो उसने ड्रावर खोला उस लड़की ने, वो बोलने लगी यहाँ पे देखो इस ड्रावर में।
I jumped up, मैंने जंप किया। I was forgetting the time, I must catch my train. और मुझे टाइम भी हो रहा था, मैंने क्या ट्रेन पे जाना था, Marga Minco को वापस भी जाना था। She had her hand in her, uh, in the drawer, on the drawer. Don't you want to wait for my mother? उसने ड्रावर की तरफ हाथ रखा उस लड़की ने और बोलने लगा क्या आप मेरी मदर का वेट नहीं करोगे, मेरी मदर आने वाली है, उसका वेट करो, तो जैसे वो आएगी तो फिर उसके बाद चले जाना। No I must go. Marga Minco बोलने लगी मुझे जाना है। I walk to the door, मैं डोर की तरफ गई। The girl pulled the drawer open, I can find my own way. और जैसी लड़की ने ड्रावर को खोला, मैंने देखा वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हमारी थी। As I walk down the passage I heard the jingling of spoons and forks. जैसे मैं नीचे उतरने लगी, मैंने जिंगलिंग मतलब स्पून कोई किसी को टकराते हैं ना, वो आवाज़ जो आती है, चमचों की आवाज़, इकट्ठे जो होते हैं बहुत सारे चमचे, छिड़ छिड़ की आवाज़ जो है वहाँ पे उसको आने लगी। At the corner of the road I looked up at the name plate. मैंने कॉर्नर पे नेम प्लेट की तरफ देखा। कॉर्नर जब बाहर निकलने लगी वहाँ पे एक नेम प्लेट पड़ा था, मार्कोनी स्ट्रीट it said, वहाँ पे लिखा था Marconi street. I had remembered at number 46, और मैंने जो देखा 46 नंबर वहाँ पे उस प्लेट पे लिखा था, मतलब वो सही एड्रेस था, वहीं पे जो है उसकी मदर ने वो सामान रखा हुआ था। The address was correct, address correct था। But now I didn't want to remember it any more. मैं अब उसको याद नहीं रखना चाहती थी क्योंकि मुझे पेन होती थी, मुझे दर्द होती थी। It I wouldn't go back there because the objects that are linked in your memory with the familiar life of former times instantly lose their value when severed from them. तो बोलने लगी जो चीज़ें आपके साथ जुड़ी हुई होती हैं, पहले हम, हम उन जिनके साथ, जिनके साथ फे-, फैमिलियर होते हैं उनके वो आपके सामने लाई जाएं, उनकी वैल्यू जो है उतनी नहीं रहती है। अब मेमोरीज़ की वैल्यू रहती थी, जो पुरानी चीज़ें उनकी मेमोरीज़ की वैल्यू जो है मेरे पास ज़्यादा थी उन चीज़ों से जो अभी मेरे पास थी। You see them again in strange surroundings, अब जो है बार बार उनको अब देखती हूँ। And what should I have done with them in a small rented room where the shades of black out paper still hung along the windows and no more than a handful of cutlery fitted in the narrow table drawer. बोलने लगे उन चीज़ों को जो जितनी चीज़ें वहाँ पे पड़ी थी उन चीज़ों को मैं वापस ला के अपने रेंट, अ, में रूम लेती और उसमें रखती थी, क्या फ़ायदा था। वो वहाँ वहीं पे ठीक है जहाँ पे वो हैं अभी चीज़ें, क्योंकि उनको वहाँ से लाती अपने रेंटेड रूम में लाती तो वो मेरे को जो अच्छा नहीं लगता। अब मैं वापस नहीं जाना चाहती उस घर में, उन चीज़ों को देखने वहाँ पे वापस नहीं जाती थी। क्यों? क्योंकि अब वो नहीं चाहती थी उन चीज़ों को वापस लाना, क्योंकि उनके साथ उनकी मेमोरीज जुड़ी हुई थी, उसको ज़्यादा पेन होती क्योंकि उसकी मदर नहीं थी, बाकी फैमिली नहीं थी, सिर्फ अकेली Marga Minco बची हुई थी। तो वो चीज़ें जो है डार्लिंग के, डार्लिंग के घर से वापस लाना उसको अब अच्छा नहीं लग रहा है। I resolve to forget the address. Resolve होता है मैंने डिसाइड किया, Marga Minco बोल रही है, नरेटर बोल रही है, मैंने डिसाइड किया मैं उस एड्रेस को भुला दूं। Of all the things I had to forget, मैंने सब चीज़ें जो है भूल जानी थी। That would be the easiest, जो भी इजी चीज़ें हैं उन सब चीज़ों को मैं भूलना चाहती थी। क्यों भूलना चाहती थी?
भुलक्कड़पन जो है, भूलना वह बहुत अच्छी आदत ऊपर वाले ने, मतलब अल्लाह ताला ने हमें रखी है। अगर हम चीज़ों को भूल जाएं तो, क्योंकि हमारे कुछ ऐसी चीज़ें यादें होती हैं जिन चीज़ों को भूलना बहुत ज़रूरी होता है। किसी की डेथ हो जाती है, कोई हमारे साथ घटना हो जाती है, तो उन चीज़ों का अगर हम भूल ना पाएँ, हमेशा माइंड में ले पाएँ, तो हमा-, हमारी ज़िंदगी आगे बसर नहीं हो पाएगी, हम मूव ऑन नहीं कर पाते हैं। तो इसलिए हमें मूव ऑन करने के लिए जो है बहुत सारी चीज़ें बोलनी पड़ती है और ये बोलना बहुत अच्छी, आ, मतलब क्वालिटी रखी है ऊपर वाले ने हमारे पास, सारी क्वालिटी अच्छी रखी है, मगर बोलना जो है ज़रूरी है। अगर सब चीज़ें हम याद माइंड में रहेंगे हम अच्छी लाइफ नहीं जी पा रहे हैं। हाँ, कुछ चीज़ें जो है जैसे एग्जाम के लिए क्वेश्चन, जैसे कुछ फैक्ट्स याद रखने पड़ते हैं, उनके लिए हमें मेहनत करनी पड़ती है याद रखने के लिए, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें हम जो है ज़्यादा भूल जाते हैं, भूल जाते हैं। तो इसी तरह जो है Marga Minco जो स्पीकर है, जो नरेटर है इस स्टोरी की, जो राइटर है इस स्टोरी की, वो बोलती है अब मैं जो उन सब चीज़ों को, उन एड्रेस को भी, उन चीज़ों को भी, उन मेमोरीज को भी, सबको भूलना चाहती थी। उन उस जब वार के बाद वो वहाँ पे आई, वार लड़ाई के बाद वहाँ पे आई, एक ही भी बची हुई, उन सब चीज़ों को वो भूलना चाहती है। उस स्ट्रीट पे वो नहीं जाना चाहती है, उन गलियों पे वो नहीं जाना चाहती है, उन स्ट्रीट्स, गलियाँ, घर, जो फैमिलियर चीज़ें हैं वहाँ पे वो नहीं जाना चाहती है। क्यों नहीं जाना चाहती? क्योंकि उनके साथ उसकी मेमोरीज जुड़ी हुई थी, जिस जिसे वो, वो जिन मेमोरीज को याद करके उसको पेन होती है, उसको दर्द होती है, उसको जो है अच्छी लाइफ नहीं जी पाती है। तो ये पूरी स्टोरी इसी के बारे में है। किस बारे में है? एक तो वार के बारे में है, जो सेकंड वर्ल्ड वार हुआ था, जहाँ पे जर्मनी में ज्यूज़ को मारा गया था, हिटलर ने ज्यूज़ को मारा था। उसके बाद वार के बाद जो रिलेशन है, मेमोरीज है, माँ की मेमोरी, माँ और लड़की बेटी का रिलेशन बताया गया है, यहाँ पे मेमोरीज को बताया गया है, ओल्ड प्लेस की मेमोरीज, उन चीज़ों को, यादें को बताया गया है। इन सबको यहाँ पे डिस्कस किया गया है। अगर आपने वीडियो पूरी देखी, इसको शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। जो भी क्वेश्चन आपने पूछना है कमेंट में ज़रूर पूछिएगा। और मुझे ये उम्मीद है कि आप इसको अपने फ्रेंड के साथ शेयर करेंगे और कोई भी क्वेश्चन हो हो मुझे बताएंगे। और यहाँ पे क्वेश्चन जो दिए हैं ये बहुत इजी क्वेश्चन है। The address is the story of human predicament that follows war. जो एड्रेस है वो वार के बेस पे, कौन सी वार है, सेकंड वर्ल्ड वार जहाँ पे ज्यूज़ को मारा गया था, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चन जो है आपके लिए बहुत ईजी है अगर आपने इस स्टोरी को अच्छी तरह समझा है। अगर आप चाहते हैं कि मैं क्वेश्चन आंसर भी आपके लिए लिख के यहाँ पे डिस्कस करूँ, मुझे ज़रूर कमेंट में बताइएगा। और तब तक के लिए गुड बाय।